ये है बेसन का ढोकला। बिल्कुल जालीदार, स्पॉन्जी और बहुत ही फटाफट से बनकर तैयार होगा। इसमें ना हम सिट्रिक एसिड डालेंगे, ना ही डालेंगे सोडा और ना ही इसमें हम चीनी का इस्तेमाल करेंगे। बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनकर तैयार होता है। इस ढोकले को बनाने के लिए हमें ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत भी नहीं होती है। नमस्कार, मैं हूँ कविता और आपके साथ शेयर कर रही हूँ ढोकला बनाने की बहुत ही आसान विधि। तो एक कप यहाँ पर लेंगे बेसन। बेसन बारीक वाला है जो हम अपने किचन में इस्तेमाल करते हैं कढ़ी वगैरह में। सिंपल बेसन है और साथ ही लेंगे यहाँ पर हम दही। आधा कप दही लेंगे, गाढ़ा दही है और दही थोड़ा सा खट्टा वाला है। तो दही को लेंगे और आधा कप ही लेंगे हम इसके अंदर पानी। एक कप बेसन में आधा कप दही, आधा कप पानी, यही क्वांटिटी, यही माप अच्छा रहता है और इसी से हमारा ढोकला बहुत ही स्पॉन्जी और सॉफ्ट बनकर तैयार होगा। किसी भी चम्मच या फिर विस्कर से इसको आप अच्छी तरह से फेंट लीजिए। फेंटना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जिससे कि दही भी बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए और साथ ही जो हमारा बेसन है फ्लफ़ी हो जाए। दो से तीन मिनट हम इसे अच्छे से फेंटेंगे जब तक कि आपको ये नहीं लगे कि ये सॉफ्ट हो गया है। एक ही डायरेक्शन में हम इसको विस्कर को चलाएँगे या चम्मच को चलाएँगे जिससे कि इसके अंदर अच्छे से एयर भर सके, बहुत अच्छा फ्लफ़ी सा हमारा ढोकला बने। दो चुटकी यहाँ पर डाली है मैंने हल्दी और साथ ही टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाला है। इसको भी अच्छे से फेंट लेते हैं। इस मिक्सचर को फेंटते हुए मुझे दो से तीन मिनट हो चुके हैं। मुझे थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है तो यहाँ पर मैं दो चम्मच पानी ऐड कर देती हूँ इस तरीके से। बहुत अच्छे से फेंट लिया है मैंने इसको, बहुत सॉफ्ट हो चुका है ये और एक ही डायरेक्शन में फेंटा है तो इसके अंदर एयर अच्छे से भर चुकी है। अब ढककर हम इसे पंद्रह मिनट के लिए साइड में रख देते हैं। पंद्रह मिनट बाद एक बड़ा सा भगोना लिया है मैंने यहाँ पर, उसके अंदर डाला है दो ग्लास पानी। साथ ही एक रैक रख दिया है मैंने यहाँ पर, स्टैंड रैक, और उसी के ऊपर हम रखेंगे यहाँ पर अपना ढोकले की प्लेट या फिर ढोकले का जो हमारा मोल्ड है। देखिए उधर मैंने पानी रख दिया है गैस पर, तो इधर यहाँ मैंने इसको खोला है मिक्सचर को और इसको हमें एक से दो मिनट और फेंटना है। अब बस यही मेहनत है इसके अंदर। बहुत अच्छा ढोकला बनकर तैयार होता है। हम जितना इसे फेंटेंगे उतना ही फ्लफ़ी हमारा ढोकला बनकर तैयार होगा। अगर आपको लगे कि जो हमारा मिक्सचर है वो थोड़ा सा लिक्विड ही हो गया है तो आप इसके अंदर आधा या एक चम्मच बेसन ऐड कर सकते हैं। इस ढोकले को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर केक टीन लिया है। आप कोई प्लेट भी ले सकते हैं। इसमें थोड़ा सा ऊंचा बनता है ये और फैला हुआ भी बनता है, तो मुझे अच्छा लगता है इसके अंदर बना हुआ ढोकला। मैं इसी के अंदर ज़्यादातर ढोकला बनाती हूँ। इसको ग्रीस कर लेते हैं घी डालकर या तेल डालकर। अब आगे का प्रोसेस शुरू करने से पहले उधर आप चेक कर लें कि जो पानी है वो अच्छे से गर्म हो चुका हो, जो हमने भगोने में रखा था।
देखिए मिक्सचर किस तरह का बनकर तैयार हुआ है, मैं आपको डालकर भी दिखा रही हूँ। इतना ही पतला होना चाहिए, गाढ़ा नहीं होना चाहिए और ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए। इस तरह की कंसिस्टेंसी इसकी होनी चाहिए। तो बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हुआ है। अब इसके अंदर मैं एक शैशे डाल देती हूँ इनो का। जब आप इनो डाल रहे हैं तो मेक श्योर कर लें कि पानी उधर बिल्कुल गर्म हो गया हो। आपने टीन के ऊपर या मोल्ड के ऊपर जिसमें आपको ढोकला बनाना है उसको ग्रीस कर लिया हो। और तुरंत ही आप इसे दो तीन बार मिक्स करेंगे। आप श्योर हो जाएँ कि इसके अंदर अच्छे से इनो मिल चुका है तो फटाफट से आप इस मोल्ड में इसे डाल दीजिए। पानी वाले भगोने के अंदर इसे रखते हैं और 15 मिनट के लिए आप इसे ढक्कन लगाकर रख दीजिए मीडियम टू हाई फ्लेम पर। आँच को धीमी बिल्कुल भी नहीं रखेंगे। 15 मिनट आप इसकी प्लेट को बिल्कुल भी नहीं खोलेंगे, बहुत अच्छा ढोकला बनकर तैयार होगा। पंद्रह मिनट हो चुके हैं। किसी कपड़े से पकड़कर प्लेट को आराम से आप उतारिएगा ताकि हाथ ना जले। देखिए, चेक कर लेते हैं ढोकले को। वैसे ढोकला देखने में ही लग रहा है कि बिल्कुल पक चुका है, लेकिन फिर भी चेक करना ज़रूरी होता है। आप किसी टूथपिक से या चाकू डालकर देख लीजिएगा। मैंने चाकू से चेक करा है तो वो बिल्कुल साफ़ निकला है। अब गैस बंद कर दी है हमने और इसे हम पंद्रह मिनट के लिए पानी के अंदर ही इसी तरीके से छोड़ देंगे। ऐसा करने से ढोकला बहुत अच्छा बनकर तैयार होता है, बिल्कुल सॉफ्ट रहता है रखा हुआ। तो आप जल्दबाजी ना करें कि हमें एकदम से इसे भगोने से या फिर कढ़ाई से बाहर निकालना है। पंद्रह मिनट बाद जब ये पानी ठंडा हो चुका है और ढोकला भी हमारा थोड़ा सा ठंडा हो चुका है, तब हमने उसको निकाला है। अभी भी भगोने के अंदर पानी है तकरीबन आधा ग्लास, तो आप थोड़ा पानी ज़्यादा ही डालेंगे उसके अंदर जिससे कि कम ना पड़े। चारों तरफ के किनारे अच्छे से हट चुके हैं अपने आप ही। यही होता है जब हम भगोने के अंदर या कढ़ाई के अंदर उसे थोड़ा देर और छोड़ देते हैं गैस बंद करने के बाद, तो वो अपने आप ही पूरी तरह से छूट जाता है बर्तन से। बर्तन को अच्छे से ग्रीस करना ज़रूरी होता है ऑयल या फिर घी से। इसको पलट लेते हैं एक प्लेट के ऊपर और इस तरीके से थोड़ा सा इसे थपथपाएंगे। बहुत अच्छा ढोकला बनकर तैयार हुआ है, बिल्कुल जालीदार Spongy ढोकला बना है। देखिए अभी थोड़ा सा गर्म है, फिर भी मैं आपको इसे निकाल कर और पलट कर दिखा रही हूँ। अगर हम गरम-गरम ढोकले को रैक से निकालते हैं तो उसके टूटने का डर होता है, इसलिए थोड़ा ठंडा होने दीजिए, उसके बाद ही आप इसके पीसेस काटिएगा इस तरीके से। अभी ये थोड़ा सा गर्म है तो मैं आपको साथ के साथ काट कर दिखा रही हूँ। थोड़ा सा खिल भी जाता है अगर बहुत ज़्यादा गर्म से काटते हैं तो, इस तरीके से। मेरे पास केक मोल्ड था, मैं उसी के अंदर बनाती हूँ, तो फ्लावर टाइप था, इसी तरीके के मैं पीसेस काट रही हूँ। आपके पास स्क्वायर है या फिर राउंड शेप है तो आप अपने मनपसंद पीसेस काटिएगा। लीजिए, बहुत अच्छा ढोकला बनकर तैयार हुआ है। आप मेरी बताई गई विधि से एक बार ढोकला ज़रूर बनाकर देखिएगा, बहुत अच्छा बनेगा। और जब आप ढोकला बनाएं तो मेरे साथ अपने एक्सपीरियंस को ज़रूर शेयर करें कि आपने जब ढोकला बनाया तो वो कैसा बना।
अब ढोकला बनकर तैयार है। आगे का प्रोसेस शुरू करते हैं। इसके ऊपर डालेंगे खट्टा मीठा तड़के वाला पानी। तो उसके लिए कढ़ाई रख दिया मैंने गैस पर, उसमें डाला है सिर्फ दो चम्मच तेल। तेल गरम हो चुका है तो एक चम्मच डाल दिए हमने यहाँ पर राई दाना। आप सरसों के छोटे वाले दाने भी डाल सकते हैं इसके अंदर। जब वो चटक जाए तो यहाँ पर तीन से चार मैंने हरी मिर्च को काट लिया है बीच से लंबा, और साथ ही दस से बारह ली है मैंने यहाँ पर कढ़ी पत्ता। कढ़ी पत्ता मैंने स्टोर करके फ्रिज में रखा हुआ है। इस तरीके से इसका कलर हो रखा है। आपके पास फ्रेश हो तो आप वो यूज़ कीजिएगा और अच्छे से इसे भून लीजिए जब तक कि इसमें से अच्छी सी खुशबू नहीं आनी शुरू हो जाती। आँच को रखिएगा मीडियम और आप इसमें फटाफट से एक ग्लास पानी ऐड कर दीजिए। एक कप बेसन के बने ढोकले में एक ग्लास पानी बहुत होता है। इसके अंदर डालेंगे दो चम्मच चीनी, जिससे कि थोड़ी सी मिठास आ जाए। साथ ही डाल देते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा नमक। अब इसके अंदर हम एक नींबू का रस डालेंगे, लेकिन आप मेक श्योर हो जाएं कि जो चीनी है वो अच्छे से घुल चुकी है, पानी में अच्छा सा उबाल आ चुका है। तो जब हम गैस बंद कर देंगे उसके बाद नींबू का रस ऐड करेंगे। उबलते हुए पानी में आप नींबू का रस ऐड ना करें। पानी उबल चुका है, चीनी घुल चुकी है, तो यहाँ पर मैंने गैस को बंद कर दिया है। अब नींबू का रस डाल देते हैं और नींबू का रस डालने के बाद हम इसे गैस से उतार लेंगे। बहुत अच्छा पानी बनकर ये तैयार होता है। अगर पानी थोड़ा सा बचता है तो आप इसे फ्रिज में उठा के रख सकते हैं और जब आपको ज़रूरत लगे, आपको लगे कि जो हमारा ढोकला है थोड़ा सूखा हुआ है, तो आप दोबारा से उसके ऊपर चम्मच से डाल सकते हैं। पानी थोड़ा सा गुनगुना है, गर्म नहीं होना चाहिए बहुत ज़्यादा जब आप ढोकले के ऊपर डाल रहे हैं। अगर आप गर्म पानी डालेंगे तो ढोकला खिल जाता है, तो थोड़ा गुनगुना पानी ही हम ढोकले के ऊपर डालेंगे। लीजिए बनकर तैयार है। बहुत ही शानदार बना है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से और बहुत ही टेस्टी है। मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ कि ढोकला कितना ज़्यादा स्पॉन्जी और कितना टेस्टी बना है। देखिए, बिल्कुल परफेक्ट और बहुत ही सॉफ्ट फूला फूला ढोकला बनकर तैयार हुआ है। अगर आपको ढोकला बनाने की सिंपल सी रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप भी इस ढोकले को बनाइए, खाइए और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अपना खूब ख्याल रखिए। नमस्कार।